हेलो एवरीवन, आदाब, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Exam Academy पर, जहां पर आप सभी को भारत के डिफरेंट डिफरेंट स्टेट से आए हुए teaching and non teaching post पर जो भी रिक्रूटमेंट रहता है उसका इन्फॉर्मेशन आप लोगों तक पहुंचाने का प्रयास हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से किया जाता है। तो आज हम बात करने वाले हैं ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स यानी कि टीजीटी से रिलेटेड आए हुए एक रिक्रूटमेंट के ऊपर, जिसमें तकरीबन 5000 प्लस पदों पर यहाँ पर टीजीटी के लिए वैकेंसी निकल कर आई हुई है। तो हम इस वीडियो के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे कि यहाँ पर कुल यहाँ पर जो पोस्ट निकल कर आया हुआ है वो कहाँ से निकल कर आया हुआ है, एप्लीकेशन फ़ीस के ऊपर बात करेंगे और देखेंगे कि इस फॉर्म को फिलअप करने का जो लास्ट डेट रखा गया है वो क्या रखा गया है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि इस तरीके का जो भी इन्फॉर्मेशन हम चैनल के माध्यम से आप लोगों तक पहुंचाने का प्रयास करते हैं वो आप तक समय पर पहुंचता रहे। तो ये जो नोटिफिकेशन निकल कर आया हुआ है government of NCT of Delhi की तरफ से निकल कर आया हुआ है। Delhi subordinate service selection board के द्वारा ये रिक्रूटमेंट रिलीज़ किया गया है। इनका ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पर D triple S B O N L I N E dot N I C dot in पर लॉगिन करके आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। 12 जनवरी 2024 को ये नोटिफिकेशन रिलीज़ किया गया था। इस नोटिफिकेशन में जब आप नीचे आएंगे, जहां पर आप लोगों को इस पोस्ट से रिलेटेड इंफॉर्मेशन जहां पर मेंशन किया गया है, आप देख सकते हैं यहां पर तीन तरीके के पोस्ट मांगे जा रहे हैं। एक मेल कैटेगरीज में यहां पर रिक्रूटमेंट आया हुआ है, फीमेल कैटेगरीज में, और ऐसे कैटेगरीज जिसमें मेल और फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। तो उसमें मेल और फीमेल दोनों के लिए यहाँ पर रिक्रूटमेंट का ऑप्शन खोला गया है। तो अगर आप टीजीटी मैथ्स में मेल्स के लिए जो यहाँ पर रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं 540 सीटों पर रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं और फीमेल्स के लिए यहाँ पर 568 सीटों पर रिक्रूटमेंट मांगा गया है। वहीं मैथमेटिक्स जनरल में यहाँ पर 11 पोस्ट पर रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं। वहीं टीजीटी इंग्लिश जो मेल्स के लिए पोस्ट निकल कर आया हुआ है उसमें 413 पोस्ट पर रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं। वहीं फीमेल्स के लिए यहाँ पर तीन सौ नवासी सीटों पर रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं और जनरल में यहाँ पर 11 पोस्ट पर रिक्रूटमेंट मांगा जा रहा है। वहीं अगर सोशल साइंस से आप फॉर्म अप्लाई करते हैं तो यहाँ पर मेल्स के लिए एक सौ उनतीस पोस्ट रखे गए हैं, फीमेल्स के लिए यहाँ पर एक सौ नवासी पोस्ट है और जनरल सीट जो यहाँ पर है दो पोस्ट पर रिक्रूटमेंट मांगा जा रहा है। नेचुरल साइंस से अगर आप फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं यहाँ पर टीजीटी के लिए तो इसमें जो मेल्स के लिए सीट रखे गए हैं एक सौ तिरासी पोस्ट रखे गए हैं और फीमेल्स के लिए एक सौ छियासठ सीटों पर रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं। वहीं टीजीटी फिजिक्स में यहाँ पर जो नेचुरल साइंस में रिक्रूटमेंट मांगा जा रहा है वो उसमें पाँच सीटों पर रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं। यहीं टीजीटी हिंदी में अगर आप फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पर जो मेल कैंडिडेट हैं उनके लिए पचहत्तर सीटें हैं, फीमेल्स के लिए एक सौ दस सीटें हैं और जो जनरल सीट्स हैं यहाँ पर सात सीटों पर रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं। वहीं संस्कृत से अगर आप फॉर्म अप्लाई करते हैं तो मेल्स कैंडिडेट के लिए सात सौ सतहत्तर पोस्ट यहाँ पर मांगे गए हैं, फीमेल्स के लिए एक सौ इकतालीस और जनरल यहाँ पर तेरह पोस्ट पर रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं। वहीं अगर आप उर्दू से टीजीटी का फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पर जो मेल सीटें रखी गई हैं मेल कैंडिडेट के लिए दो सौ पैंसठ सीटों पर रिक्रूटमेंट मांगा जा रहा है, फीमेल्स में तीन सौ सत्ता छप्पन सीटों पर रिक्रूटमेंट मांगा जा रहा है और जनरल में यहाँ पर जनरल सीट जो है पाँच सीटों पर रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं। टीजीटी पंजाबी से अगर आप फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं यहाँ पर तो यहाँ पर दो सौ अड़तालीस सीटें रखी गई हैं मेल्स कैंडिडेट के लिए, दो सौ तीन सौ सात सीटें फीमेल्स कैंडिडेट के लिए रखी गई हैं और एक पोस्ट यहाँ पर जनरल कैटेगरीज में मांगे गए हैं। ड्राइविंग टीचर्स के लिए जो रिक्रूटमेंट यहाँ पर मांगे जा रहे हैं उसमें यहाँ पर पाँच सौ सत्ताईस सीटों पर रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कैटेगरीज वाइज रिक्रूटमेंट बटे हुए हैं, जिसमें आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। जो जनरल कैटेगरीज हैं दो हज़ार आठ सौ सत्तानवे पोस्ट पर रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं। ओबीसी में यहाँ पर सात सौ चौबीस सीटें रखी गई हैं, एससी कैटेगरीज में पाँच सौ सात सीटें, एसटी कैटेगरीज में आठ सौ सैंतालीस सीटें। वहीं यहाँ पर जो ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट हैं एक सौ चौवालीस सीटें सीटों पर रिक्रूटमेंट मांगा जा रहा है और टोटल जो सीट्स यहाँ पर है पाँच हज़ार एक सौ अट्ठारह सीट पर रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं। एप्लीकेशन करने के लिए आप लोगों को इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा। ये आपका ऑफिशियल वेबसाइट है और इस फॉर्म का जो क्लोजिंग डेट है वो आठ मार्च दो हज़ार चौबीस का डेट रखा गया है। आठ मार्च से पहले आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस फॉर्म का जो एप्लीकेशन फॉर्म रजिस्ट्रेशन करने का डेट है वो आठ फरवरी दो हज़ार चौबीस से स्टार्ट कर दिया जाएगा और इसका लास्ट डेट आठ मार्च दो हज़ार चौबीस का डेट रखा गया है। तो आठ फरवरी से इसका फॉर्म अप्लाई होना स्टार्ट हो जाएगा। तो आप लोग इस फॉर्म को फिलअप करने से पहले इसका जो नोटिफिकेशन है उसको अच्छे से रीड कर लें और उसके बाद ही इस फॉर्म को फिलअप करें। Delhi subordinate service selection board की तरफ से कई नोटिफिकेशन आ चुके हैं। इससे पहले भी चार नोटिफिकेशन आ चुके हैं जिसमें टीचिंग, नॉन टीचिंग और जो मल्टीटास्किंग से रिलेटेड यहाँ पर रिक्रूटमेंट निकल कर आए हुए थे। और ये जो एक नया नोटिफिकेशन रिलीज़ किया है इन्होंने बारह जनवरी दो हज़ार चौबीस को, जिसमें इन्होंने प्लस पाँच हज़ार से ज़्यादा पोस्ट पर रिक्रूटमेंट मांगा हुआ है। तो गाइस इस तरीके का इन्फॉर्मेशन हम चैनल के माध्यम से आप लोगों तक पहुंचाने का प्रयास करते रहते हैं। तो अगर आप लोग भी इस तरीके का इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो ज़रूर से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में नए इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए thank you so much.